हेलो दोस्तों, तो दोस्तों हमें एक भाई का मैसेज आया कि भाई जो हम हमारा मोबाइल फ़ोन है उस पर जैसे ही हम Direct video call लगाते हैं तो दोस्तों जो है कि Direct video call लगता नहीं है। उसमें जो है कि क्या प्रॉब्लम आ रही है, किस तरीके से दोस्तों आप उसको सॉल्व कर सकते हो एंड Direct video call कर सकते हो, किन किन कारणों की वजह से दोस्तों आप जो है कि video call नहीं कर सकते, इन सभी जो ये गठजोड़ का टॉपिक है दोस्तों इसको सभी को हम क्लियर करने वाले हैं आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर। उससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार हैं सब्सक्राइब कर लो, कोई भी सवाल है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर एंड आपको जो है कि कंप्लीट जो Direct video call का जितना भी जो है कि सिस्टम है उसके बारे में आज आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों पॉइंट नंबर एक मैं आपको बता देता हूँ, जो आपका मोबाइल फ़ोन है वो दोस्तों जो है कि Direct video call को सपोर्ट करना चाहिए, यानी कि वो दोस्तों आपका जो फ़ोन है वो Direct video call का सपोर्ट करता हो तभी दोस्तों आप जो है कि इस पर जो Direct video call है वो कर सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, आप जो है कि जो एसुस के फ़ोन हैं या फिर और किसी कंपनी के मोबाइल फ़ोन है, मेरे को तो एसुस के बारे में पता है, उसको जो है कि Direct video call सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं करता। दोस्तों एक बात ये हुई। एंड सेकंड बात मैं आपको जो है कि बता देता हूं दोस्तों, जो आपका मोबाइल फ़ोन है उसमें जो सिम है दोस्तों, चाहे दोस्तों वोडाफोन की हो, चाहे जियो की हो, चाहे एयरटेल की हो, किसी भी कंपनी की आपकी जो है कि सिम हो, यदि दोस्तों आपके पास जियो की मोबाइल सिम है, आप दोस्तों कॉल कर रहे हो वोडाफोन वाले नंबर पर, तो दोस्तों आप Direct video call नहीं कर सकते। यानी कि दोस्तों आप जो है कि Direct video call तभी कर सकते हो जब दूसरे का नंबर भी जो है कि जियो का ही होना चाहिए। तो दोस्तों पॉइंट नंबर हुआ दो। इन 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 कारणों की वजह से आप जो है कि Direct video call है जो वो नहीं कर पाते। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, जो आपका मोबाइल फ़ोन है दोस्तों उसमें आपको जो है कि सेटिंग पर चलना है। एंड मैं अब दोस्तों आपको जो है कि मोबाइल की स्क्रीन पर समझाता हूं इसको थोड़ा, एंड चलते हैं दोस्तों।
तो अब बात कर लेते हैं जो हमारा पॉइंट नंबर थ्री है उसकी। तो इसके लिए दोस्तों सिंपली आपको सेटिंग पर क्लिक करना होगा। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको जो है कि दोस्तों यहाँ पर आ जाना है। यहाँ है दोस्तों नेटवर्क एंड इंटरनेट। ये दोस्तों आपका जो मोबाइल फ़ोन है यदि वो रेडमी का है और कंपनी का है तो दोस्तों सिम कार्ड या नेटवर्क इस टाइप से मिल जाएगा। जहाँ आपके दोस्तों सिम कार्ड होते हैं वहाँ पर आपको आ जाना है। तो मैं सिंपली यहाँ पर आ जाता हूँ। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों अब आपको सिंपली अपनी जो वो सिम है उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं अपनी सिम को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको जो है कि अपनी जो सिम कार्ड है उस पर ही क्लिक कर लेना है। क्लिक कर लिया दोस्तों। एंड क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको जो है कि सिंपली यहाँ पर आ जाना है नीचे।
यहाँ सबसे पहले दोस्तों आपको जो है कि जो वोल्टी का ऑप्शन है इसको इनेबल कर लेना है। उसके बाद यहाँ है करियर video call, यहाँ पर जो टॉगल बटन यदि ऑफ है तो ऑन कर लेना दोस्तों। एंड ऑन करोगे दोस्तों आपको जो है कि मैं बता देता हूँ, जो ये आप ऑप्शन है वाईफाई कॉलिंग, तो सिंपली दोस्तों आपको जो है कि इसको भी इनेबल कर लेना है। यहाँ से दोस्तों आप इसको जो है कि जो कॉल नेटवर्क है, कॉल ओवर नेटवर्क, यहाँ पर भी कर सकते हो। चाहो तो यदि दोस्तों आप जो है कि वाईफाई यूज करते हो तो यहाँ पर भी कर सकते हो। मैं इसको वाईफाई पर ही रहने देता हूँ। तो दोस्तों आप इसको ऑन कर सकते हो, ऑन कर लेना है। तो ये तो हुई दोस्तों नंबर थ्री सेटिंग। तो अब चलते हैं दोस्तों जो हमारी फोर्थ नंबर की सेटिंग है उस पर। उसके लिए दोस्तों सिंपली सेटिंग पर, सेटिंग पर आने के बाद दोस्तों आपको आ जाना है ऐप्स पर। ऐप्स पर आने के बाद दोस्तों आपके पास रेडमी का मोबाइल फ़ोन है तो दोस्तों उसमें मैनेज ऐप्स के मिल जाएगा। वहाँ पर आने के बाद आपको सिंपली यहाँ सर्च कर लेना है। तो मैं यहाँ दोस्तों सर्च कर लेता हूँ फ़ोन। यहाँ आ चुका है हमारा फ़ोन, तो मैं सिंपली फ़ोन पर कर लेता हूँ क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको जो है कि यहाँ इसकी जो परमिशंस हैं दोस्तों इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप अपनी परमिशन देख लेनी है, जो हमारी परमिशन है वो दोस्तों सभी अलाउ है या फिर नहीं। तो या यहाँ पर दोस्तों हमारी जो दो परमिशंस हैं वो अलाउ नहीं है, हमें इनको अलाउ कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है कि कैमरा का जो वो है परमिशन, जो मेन परमिशन है वो हमारा ऑफ था। तो दोस्तों इसी की वजह से जो है कि जो हमारा Direct video call का जो वो था प्रॉब्लम थी वो इसी की वजह से नहीं हो रही थी। तो मैं अलाउ पर कर लेता हूँ। यहाँ दोस्तों ये जो दो सेटिंग है कैमरा एंड ये जो माइक्रोफोन है ये दोस्तों इनेबल होनी चाहिए, सभी को इनेबल कर लेना है। लेकिन दोस्तों आपको जो है कि इनको खासकर याद रखना है, इनको इनेबल होनी चाहिए दोस्तों। एंड दोस्तों अब बात कर लेते हैं जो हमारा यानी कि पॉइंट नंबर दोस्तों यानी कि कितना था, फाइव। तो दोस्तों इसके लिए सिंपली कई बार दोस्तों ये होता है जो हमारा मोबाइल फ़ोन होता है दोस्तों उसमें जो है कि हम यानी कि जियो टू जियो भी करते हैं दोस्तों या फिर वोडाफोन टू वोडाफोन भी करते हैं। तो दोस्तों जो है कि कई बार हमारी जो कॉल है वो नहीं लग पाती, ये क्या प्रॉब्लम है? तो इसके लिए दोस्तों आपको सिंपली सेटिंग पर क्लिक कर लेना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली जो नेटवर्क एंड इंटरनेट है इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको सिंपली यहाँ सिम कार्ड सेलेक्ट कर लेनी है एंड यहाँ सिलेक्ट कर लेनी है। तो सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आपको सिंपली नीचे आ जाना है। यहाँ हमें एक ऑप्शन मिल रहा है दोस्तों एसेस पॉइंट नेम, सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको थ्री डॉट्स दिख रहे होंगे यहाँ कॉर्नर में। थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ है रीसेट टू डिफ़ॉल्ट, तो सिंपली आपको जो है कि इसको एक बार रीसेट कर लेना है। तो कई बार दोस्तों इसकी वजह से भी जो है कि यहाँ पर हमारे जो यानी कि जियो टू जियो भी जो है कि कॉल नहीं हो पाती। तो दोस्तों ये कुछ पांच कारण थे जिनकी वजह से आप जो है कि जो जियो यानी कि जो Direct video call का जो फ्यूचर था उससे दोस्तों आप दूर थे। अब दोस्तों आप जो है कि Direct video call अच्छी तरीके से कर सकते हो। तो I hope आपको जो हमारी छोटी सी वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, कोई भी सवाल है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक।